Hi friends, welcome to my YouTube channel Therealtech. तो दोस्तों आज आप ये जो गूगल मैप्स है इसका इस्तेमाल आप अपने मोबाइल में ज़रूर करते होगे और आज आपको शायद ये जो गूगल मैप्स है इसके बारे में सिर्फ इतना ही पता होगा कि अगर आपको कभी भी कहीं पे भी आपको अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को एक्सेस करना है, गूगल मैप्स को इस्तेमाल करना है, तो इसके लिए आपको मोबाइल डेटा की ज़रूरत पड़ेगी या फिर आपको किसी भी तरह की Wi-Fi की ज़रूरत होती है। यानी कि आप अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को बिना मोबाइल डेटा के, बिना किसी भी तरह की Wi-Fi की आप अपने मोबाइल में एक्सेस नहीं कर सकते हो, आप अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि ये जो गूगल मैप्स है इसका इस्तेमाल आप अपने मोबाइल में बिना किसी भी तरह की Wi-Fi की और बिना मोबाइल डेटा के आप अपने मोबाइल में इसे एक्सेस कर सकते हो, आप अपने मोबाइल में इसे बहुत ही अच्छी तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। जी हाँ दोस्त, ये सुनकर आपको काफ़ी अजीब लग रहा होगा कि गूगल मैप्स को अपने मोबाइल में बिना मोबाइल डेटा, बिना किसी भी तरह की Wi-Fi को इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को ध्यान के साथ पूरा देखना होगा। तो इसलिए दोस्तों अगर आप भी चाहते हो आप अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को बिना Wi-Fi के, बिना मोबाइल डेटा का इस्तेमाल करना, तो चलिए दोस्तों अब हम इस वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं और अब हम आपको बताते हैं कि आपको अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को बिना Wi-Fi के, बिना मोबाइल डेटा के कैसे इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों आज अगर आप अपने घर से बाहर जहां कहीं पे भी जाते हो तो वहां पे आपके साथ कभी-कभी क्या होता है कि आपका जो मोबाइल डेटा है, आपका जो mobile network है वो आपके मोबाइल में नहीं रहता है और साथ ही साथ आपको वहां पे किसी भी तरह का Wi-Fi देखने को नहीं मिलता है, जिसकी वजह से आप अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को इस्तेमाल नहीं कर पाते हो। तो इसलिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने घर से बाहर चाहे जहाँ कहीं पर भी जाना है तो वहाँ पर जाने से पहले ही आपको अपने घर पर ही आपको अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को ओपन करना है। तो जब आप अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको राइट साइड ऊपर कॉर्नर में आपको अपना प्रोफाइल आइकन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद अब आप वहाँ पे नीचे में देखेंगे तो आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑफलाइन मैप्स का, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। तो वहाँ पे जो ऑफलाइन मैप्स वाला ऑप्शन मिलता है आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद में अब आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट your own map का, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। आपको simply select your own map वाला जो ऑप्शन मिलता है आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद अब आपको वहाँ पे उस जगह को, उस एरिया को वहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है जिस जगह पे आप जाना चाहते हो। तो वहाँ पे आपको सभी डायरेक्शन में स्क्रॉल करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको वहाँ पे जूम आउट, जूम इन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको सबसे पहले वहाँ पे क्या करना है कि आप जिस जगह पे भी जाना चाहते हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उस एरिया को सिलेक्ट करने के बाद अब आपको वहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड का, आपको सिंपली डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो वो जो जगह है, जिस जगह को आपने वहाँ पे सिलेक्ट किया है वो जगह का जो मैप्स है आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा, सेव हो जाएगा। यानी कि अब आपको उस जगह को एक्सेस करने के लिए आपको अपने आपको अपने मैप्स में किसी भी तरह की मोबाइल डेटा और ना ही आपको किसी भी तरह की Wi-Fi की ज़रूरत पड़ेगी। और आप अपने घर से बाहर चाहे जहाँ कहीं पे भी जा रहे हो और वहाँ पे आपका जो मोबाइल डेटा है वो नहीं है, आपके मोबाइल में जो आपका mobile network है अगर वो नहीं है, या फिर आपको वहाँ पे किसी भी तरह का Wi-Fi अगर देखने को नहीं मिलता है, इसके बावजूद भी आप वहां पे उस जगह को आप अपने गूगल मैप्स में बहुत ही अच्छी तरह से एक्सेस कर पाओगे, यानी कि आप वहां पे अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर पाओगे। तो अगर आपको अपने मोबाइल के गूगल मैप्स में कभी भी कहीं पे भी उस जगह को देखना है जिस जगह को आपने अपने गूगल मैप्स में सेव किया है, तो वो देखने के लिए आपको फिर से चले जाना है अपने गूगल मैप्स में जो ऊपर में आपका जो प्रोफाइल आइकन दिखता है आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद अब आपको वहाँ पे जो ऑप्शन मिलता है ऑफलाइन मैप्स का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे वो देखने को मिल जाएगा जिसको आपने अपने गूगल मैप्स में डाउनलोड किया था। तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पे उस जगह के बारे में सभी कुछ गूगल मैप्स में आसानी से देख सकते हो। तो इस तरह दोस्तों आप अपने मोबाइल में गूगल मैप्स को बिना Wi-Fi के, बिना मोबाइल डेटा के, बिना mobile network के आप बहुत ही अच्छी तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको जरूर हेल्पफुल लगी होगी। तो, तो दोस्तों अगर आप भी डेली ऐसे ही न्यू यूजफुल वीडियो देखना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर डेली ऐसे ही यूजफुल वीडियो लाते रहते हैं। तो ये थी दोस्तों फिलहाल आज की वीडियो, मिलते हैं फिर से एक और ऐसे इंटरेस्टिंग नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में।